अब देखिए बच्चों क्वेश्चन नंबर फोर, इसमें कह रहा है find the domain and the range of the real function f defined by. अब यहाँ पे domain और रेंज दोनों निकालना है आपको। फंक्शन दिया हुआ है यहाँ पे root में x माइनस वन, ठीक है। अच्छा एक बात और मैं बताऊं इससे पहले आपको कि x ये root में जब भी नेगेटिव वैल्यू आ जाए तो माइनस वन, तो ये हमेशा याद रखना ये इमेजिनरी नंबर होगा, ये इमेजिनरी नंबर होगा। और इसके बारे में आप इसी क्लास में कॉम्प्लेक्स नंबर चैप्टर में पढ़ेंगे, कॉम्प्लेक्स नंबर चैप्टर में इसके बारे में पूरा डिटेल में पढ़ेंगे। और ये जो नंबर होता है ये हमारा रियल नहीं होता, ये रियल नंबर नहीं होता, तो इस बारे में आप ध्यान रख लेना। ओके, तो यहाँ पे देखो x की क्या वैल्यू हो जिससे कि इसकी वैल्यू माइनस में पूरे की ना हो। तो देखो अगर इसकी वैल्यू वन भी हुई तो वन माइनस वन क्या हो जाएगा, ज़ीरो। तो ज़ीरो root ज़ीरो रहे, root root ज़ीरो का root ज़ीरो ही रहेगा, कोई दिक्कत नहीं है। वन से ज़्यादा होगा तब तो पॉजिटिव ही रहेगा, लेकिन अगर वन से कम हो गया, मतलब ज़ीरो से कम हो गया, माइनस में ले लिया माइनस वन, तो माइनस वन और माइनस वन क्या हो जाएगा, माइनस टू, माइनस में आ गई वैल्यू, तो क्या हो जाएगा इमेजिनरी नंबर, तो वो पॉसिबल नहीं है। इसीलिए यहाँ पे x की वैल्यू क्या होनी चाहिए, x की वैल्यू ज़ीरो या ज़ीरो से बड़ी होनी चाहिए, या फिर यूं कहूँ नॉन नेगेटिव रियल नंबर्स, ठीक है ना, रियल नंबर चलेगा, non negative real numbers, non negative real numbers होगा या फिर पॉजिटिव रियल नंबर्स। वन बोला ना, यहाँ पे देखिए वन होगा मैक्सिमम, अगर वन से कम हो गई वैल्यू तब तो माइनस में चली जाएगी ना, तो वन तक, मतलब यहाँ पे पॉजिटिव रियल नंबर की बात हो रही है। तो यहाँ पे देखो अगर मैं इसकी वैल्यू, ये जो बात मैंने आपको समझाया ये समझ में आ गई होगी शायद। यहाँ पे देखिए x की वैल्यू अगर मैं यहाँ पे क्या वैल्यू अगर मान लीजिए वन पुट करूँ तो वन माइनस वन तो जीरो, समझ में आ गया। अगर वन से छोटा, वन से थोड़ा सा भी छोटा मान लीजिए मैंने डाल दिया ज़ीरो पॉइंट नाइन भी डाला, तो ज़ीरो पॉइंट नाइन भी क्या देगा, माइनस में, माइनस माइनस में मान लीजिए ये ज़ीरो पॉइंट नाइन और माइनस वन डाला तो इसका क्या होगा, ज़ीरो पॉइंट वन माइनस में आएगा, नेगेटिव वैल्यू आ गई ना root के अंदर, तो वो इमेजिनरी नंबर होता है। बात समझ में आ गया। तो इसीलिए इसका जो domain होगा।
वो domain ज़्यादा से ज़्यादा क्या मतलब यहाँ पे अगर मैं वन डालूं, मान लो x is equal to one, तो ये क्या होगा, root में वन माइनस वन, तो क्या हो गया root zero, which will give you zero, ठीक है। X की वैल्यू मान लो टू ले लिया, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा two minus two, two minus one, तो ये क्या देगा root वन, वो क्या आ गया वन, ठीक है। अगर मैं x की वैल्यू मान लो थ्री ले लिया, तो यहाँ पे क्या होगा थ्री माइनस वन, तो ये क्या हो जाएगा root टू, जो क्या होता है one point four one four something होता है, है ना। अब मान लो x की वैल्यू मैं थोड़ी ज़्यादा बड़ी ले लूँ, टेन ले लूँ, ठीक है, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा टेन माइनस वन, तो ये क्या हो जाएगा root नाइन, तो यहाँ पे क्या वैल्यू होगी, ये थ्री होगी, है ना। बात समझ में आ रहा है ना। तो यहाँ पे ये चीज़ समझो कि ये हमारा क्या हुआ, यहाँ पे सबसे छोटा वैल्यू हमारा ज़ीरो, और ज़ीरो से वैल्यू बढ़ती जा रही है, बड़ी होती जा रही है, तो ये कहाँ तक जाएगी, इन्फिनिटी तक जाएगी। तो इसीलिए ये बात समझो कि इसका domain क्या होना चाहिए, तो real number, real number greater than, greater than और इक्वल टू कितना, तो हमारा ये देखो ये वन से बड़ा और वन के greater than equal to one, one से बड़ा या वन के बराबर, वन से बड़ा कोई भी रियल नंबर लेके देखोगे तो आपको ये नेगेटिव वैल्यू आएगी ही नहीं। तो यहाँ पे कोई ना कोई root में क्या होगा, पॉजिटिव वैल्यू, इरेशनल हो, रैशनल हो, चाहे कोई भी नंबर हो, सब क्या होगा रियल नंबर में ही आता है, ओके। और इसी के जगह पे अगर मैं रेंज की बात करूं, इसमें रेंज मतलब आउटपुट, तो आउटपुट देखो यहाँ पे, यहाँ जीरो आ रहा है, जीरो से बढ़ता, जैसे जैसे वैल्यू बढ़ाई मैंने इनपुट, तो यहाँ पे वैल्यू क्या हो रहा है, बढ़ रहा है हमारा, तो जीरो इंक्लूड हो रहा है, तो इसलिए क्या करेंगे, जीरो को इंक्लूड करेंगे, ये क्लोज इंटरवल डालते हैं, ये हमने फर्स्ट चैप्टर में पढ़ा, ये क्लोज इंटरवल डाला और उसके बाद इन्फिनिटी, और इन्फिनिटी को हमेशा क्या करते हैं हम, ओपन रखते हैं, तो इसलिए हमेशा उसमें इस तरीके का ब्रैकेट लगेगा। तो ये हमारा क्या हो गया, रेंज हो गया।